नमस्कार मित्रों अच्छा डिजिटिक में आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि एक्सल में फार्मोलों की मदद से स्टुडेंट रजल्ट शीट कम समय में कैसे तैयार कर सकते हैं जालीए अब हम अपना वीडियो सुरू करते हैं सबसे पहले हम एक्सल सीट खोलते हैं कि इससे पहले हमारे पास पहले से डाटा बना हुआ है डमी शीट मैंने बना रखता है इसमें कुछ नाम है लिखे हुए हैं डमी मार्क्ष भी चड़े हुए हैं इसी तरह की सीट हम कैसे बनाएंगे डाटाशीट में आप देख रहे हैं कि ऊपर दो लाइने खाली है खाली नहीं बल्कि उन्ता नाम लिखा हुआ है और नीचे क्लास और सेक्षन है इसके बाद नई डाटाशीट में हम दो लाइन छोड़ देंगे यह दो लाइनों को छोड़ देंगे और पहले कॉलम में रोल नंबर दूसरे में इस्टुडेंट नेम तीसरे में डियो भी अगले में अड्रस हो सकता है आप अड्रस डाल सकते हैं या जितनी भी आवसकता हो हुआइंट हो उसके हिसाब से हमम अपना ड़ाटा लेंगे उसके बाद सबसित और आता है सबघ्ट में होते हैं ओविंग्ले सब्सें तबादे करेंगे इसलिए हम new में आते हैं और यहां पर एक blank worksheet है हम इसे create कर देते हैं दो line हमने यहां पर छोड़ दिया है फिर इसमें roll number roll number इसके बाद students name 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 फिर अगला column है dov उसके बाद अगला column है हम अगले column यह पुरानी data sheet से ले आते हैं हम copy करके paste कर देंगे लेकिन हम यह बताते हुए चलेंगे कि कैसे आप merge करेंगे कैसे दो line को एक में merge करेंगे तो यह सबसे पहले यह subject वाला हम लेकर के आते हैं पास subject है copy किया और यहाँ पर हमने paste कर दिया यह एक line सोड़ करके नीचे वाली line में paste कर दिया उसके बाद उपर सभी column के से ल हम select कर लेते हैं और यहाँ पर merge even center में जाते हैं और merge कर देते हैं उपर लिखना है subjects subject subjects इसके बाद यहाँ पर है total क्योंकि वीडियो लंबा ना हो इसलिए हम copy करके paste करते हैं अपनी seat से आप अपने आप कर सकते हैं यहाँ से देखे यहाँ ने ले लिया और copy किया इसके बाद यहाँ पर हम paste कर देते हैं यहाँ पर नीचे एक line है उपर line में roll number लिखा हुआ है इसको हम merge and center करते हैं student name भी merge and center कर देते हैं DOB भी ऐसे ही कर देते हैं आप इधर देख रहे होंगे इधर यह bold नहीं है इसको bold कर देते हैं यह bold कर दिया यह तीनों select दिया क्योंकि यह bottom में देखिए अच्छर दिखाई दे रहे हैं इसको top में कैसे करेंगे यह center में कैसे करेंगे इसके लिए हम right click करेंगे और format cell में जाएंगे format cells में आए alignment में यहाँ देखिए bottom select है इसको हम center कर देंगे और यहां wrap text कर देंगे क्योंकि जो अच्छर अगल वगल में है वह उपर नीचे हो जाएंगे column और cell के हिसाब से set हो जाएंगे यह देखिए student name नीचे हो गया ठीक है इसको पूरा हम select कर लेते हैं यह देखिए और यहां पर हम इसको all waters बना रहेते हैं अब roll number के रिंचे roll number आपको डालना है one और two डाल करके या जितने भी number हो serial में करना है को ना पकड़ा और इसमें cross का जहाँ निचान में बना हुआ है उसको हम drag कर लेते हैं seven students का है मेरे पास इसले कर दिया और इसको center कर दिया लेकिन आप देख रहे होंगे हमारी पुरानी सीट में 001 लिखा है अगर 001 हम इसमें लिखते हैं तो यह one ही रह जाता है इसके लिए हम को क्या करना है यह हम select कर लेंगे दोनों यहां पूरा select कर लें लेकिन दोनों ही select करेंगे क्योंकि drag करना है right click करेंगे और यहां format cell में आएंगे और उसके बाद number में और यहां test select कर देंगे 001 और 002 यह 0 ले लिया अब इसको drag कर देते हैं नीचे तक अब 001 से लगाकर 007 तक हो गया है आप अपने record के अंसाथ type कर सकते हैं हम करते हैं ज्यादा समय न लगे इसलिए यहां copy कर लेते हैं और यह copy करके हम पेस्ट कर देते हैं यह paste कर दिया यहां पर जो numbers है dummy numbers मैंने पहले से रखा हुआ है वह copy करके पेस्ट कर लेता हूं यह आप आप देख रहे हैं कि हमारे में column number पड़ा हुआ है मैंने column number इसमें नहीं डाल रखा है अगर आपको डालना है column number यहां click कीजिए और right click कीजिए और insert में जाएए उसके बाद entire row और आप insert कर दिये देखे हो गया इसके बाद column का हम number दे देते हैं one two three one two यह हम इसको drag करके यहां तक ले आते हैं यह हो गया अब पूरा हम select करके और यहां पर all water बना देते हैं यह बन गया यह देख रहा है कि आपके सामने यह पूरा format तयार हो गया है अब total पर आते हैं हम total कैसे करते हैं total करने का दो तरीका है या तो आटो सम कीजे या तो formula लगा दीजे हम इसमें आटो सम का ही प्रयोग करते हैं हम यहां से जहां से total करना है उससे को select करेंगे और जिसमें total करना है वहां तक लाएंगे और आटो सम राइट हैं यह क्लिक करते हैं और इसका कोना पकड़कर और हम ड्रैक कर देते हैं यह पूरा सा total हो गया और इसको center अगला कालम percentage का है हम total पर आते हैं इतने भी subject है 5 subject हैं यह हमने माना है कि throughout 100 में यह marks obtain किये गया है तो यहां पर फार्मुला लगाने के लिए equal to से formula start करते हैं यह equal to से formula start होता है equal to grand total वाले cell को click कर देते हैं divided by 500 into 100 और आप देख रहे हैं 58.40 आ गया और यहां कोना पकड़ कर नीचे तर ट्रैक कर देते हैं इस तरह सारे students का percentage कर लेता है इसके बाद आते हैं अगला कालम result का है result में यह देखना है कि कौन pass है कौन fail है इसके लिए भी formula लगाएंगे और formula में लगाने से पहले यह निरधारित तो करना पड़ेगा कि कितने percent तक हम pass रखेंगे कितने percent से नीचे होंगे तो fail होंगे हम यह मान के चलते हैं कि 33 percent and above are past 33 percent होता है 165 it means 164 से नीचे पाने वाले बच्चे फेल होंगे इसके लिए formula देखिए equal to if और small bracket total वाले cell को click करते हैं यानि 164 या उससे कम smaller than equal to 164 कामा लगाएंगे कामा लिख देंगे fail इनमाटे कामा क्लोस फिर कामा लगाएंगे if small bracket उसे cell पे click करेंगे और greater than equal to 165 कामा इनमाटे कामा यहां पर P-A-W-S pass दोनो bracket close करतेंगे फिर pass इंटर करतेंगे यह pass लिख गया इसको कोना पकटके track कर देंगे आप देख रहे हैं जो 33% and above 5 यह है वो pass है अगला कालम आता है grade का grade नेधारन करेंगे हम grade में first, second, third यह देखते हैं उस पर भी अंकों का नेधारन होगा first division 60% second division 45% और third division 33% हम अब फार्मूला लगाते हैं equal to if small bracket वही total वाले cell को click करेंगे और smaller दें one, six, four comma लगाएंगे inverted comma चुकि 33% से जो कम पाये हुआ है उसका कोई grade नहीं होगा इसलिए हम यहाँ dash लगा देते हैं और close कर देते हैं फिर comma लगाएंगे if small bracket sell address उसके बाद हम smaller than equal to two to four comma कमा invert कमा और यहां पर यहां पर लगाएंगे third invert कमा close comma if small bracket यहां पर पर यहां पर यहां पर small bracket small bracket sell address greater than equal to two three hundred two three hundred inverted comma first inverted close हमको कितनी बार यह लिखना पड़ा कितने brackets लगे हुए हैं वह हम देख लेते हैं one two three और four four bracket से close कर देते हैं और इंटर कर देते हैं देखिए second आ गया अब इसको हम पूना पकबकर track कर देंगे आप देख रहे हैं सबके grid इस प्रकार से हम बहुत कम समय में एक्सल में स्टूडेंट रेज़ट सी तयार कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्रप्यार लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें धन्यवाद अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी हम इत अगले नमस्ङा वीडियो